आज मैं आपको जीरे वाले चावल बना के बताऊंगी तो चलिए देखते हैं कैसे बनते हैं जीरे वाले चावल यह मैंने चावल ले लिए जितने मुझे चाहिए अब मैं इनको साफ करूंगे पानी से दोऊंगी आप भी जितने मुझे चावल ले लिजिए जितने आपने बनाने हुए और साफ कर लिजिए उनको अब इसमें मिक्स करिए लाल मिर्च पौडर हल्दी नहीं डलती फ्रेंड हल्दी नहीं डालने हैं हमें लाल मिर्च पौडर डलना है जीरा दो छुट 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 चमच मैंने जीरे के डाल दियें और नम्मक आप अपने स्वादानों सारा डाल दीजिए जितना आपका टेस्ट है ज्यादा खाते हो तो ज्यादा कम खाते हो तो कम अब इसके बाद इसमें हमने एड़ करना है थोड़ा सा कलर चटनी कलर थोड़ा सा बिलकुल अब इसमें एड़ करने है हमने गी देसी गी होना चाहिए रिफाइन तेल मत डालना और कुछ भी देसी गी डालना है इसमें यह मैंने तीन चमच देसी गी डालें इसमें अब इसको मिक्स के जे फ्रैंड अच्छी तरह से अब धक्कन लगा के पकने के लिए रख दीजिए दो सिट्टी आने तक पकने दीजिए देखिए फ्रैंड चावल हमारे पक चुके हैं बच्चों को यह चावल बहुत ही पसंद आते हैं एक बार आप बना के ट्राइ करके देखिए और आम के अचार के साथ तो बहुत ही स्वाधिस्ट लगते हैं तो फ्रैंड अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगे तो लाइक करना शेयर करना कुमेंट्स करना और सब्सक्राइब करना मेरे चैनल को निलम लाइफस्टाइल को थैंक यूँ स्टल्फ लगते हैं तो